हाँ बिल्कुल, इस इंसिडेंट के बाद, क्योंकि इस इंसिडेंट से पहले ही <clears throat> police और एजेंसीज़ के पास खबर तो थी मूवमेंट की। चूँकि आप जानते हैं कि अभी जो बरसात का मौसम है इसमें काफ़ी वाइल्ड ग्रोथ और बाकी वेजिटेशन और मक्की वगैरह का सीज़न होता है, जिसकी वजह से एक नेचुरल कैमोफ्लेज किसी भी एंटी नेशनल एलिमेंट को या इस तरह के एलिमेंट को मिलता है। इस इंसिडेंट इस इंसिडेंट के बाद सिक्योरिटी सभी जितने भी सिक्योरिटी कैंप्स हैं उनकी हाइटन की गई है, उनको अलर्ट किया गया है और ये दो से तीन छोटे छोटे splinter groups जो अभी पीर पंचाल के इलाके में हमारे रडार में हैं और जिनको रेगुलरली हम फॉलो कर रहे हैं और जिसका आपने खुद ही ज़िक्र किया है कि एक कांटेक्ट भी हुआ, लेकिन मौसम उस दिन काफ़ी ख़राब होने की वजह से, बारिश थी और अंधेरा था और जंगल की वजह से हम उनको ट्रैक नहीं कर पाए, लेकिन हम उनकी मूवमेंट्स को फॉलो कर रहे हैं और जल्द ही हमने लगता है हम उनको न्यूट्रलाइज़ कर पाएंगे। और इसमें एक और चीज़ है कि इस इन इंसिडेंट्स के बाद में हम लोगों ने जनरल area security, चूँकि खेती बाड़ी का, एग्रीकल्चर का भी सीज़न है, हार्वेस्टिंग वगैरह भी कुछ कुछ इलाकों में चल रही है, तो हमारी जनरल कॉर्डन सर्च ऑपरेशंस जो है ब्रॉडर एरियाज़ में चल रही है और रेगुलर डेली बेसिस जिसको मैं बोलूँगा अलग अलग इलाकों में चल रही है, ताकि लोगों को एक सेंस ऑफ security provide किया जाए और वो अपनी रोज़मर्रा, चाहे एग्रीकल्चर एक्टिविटी है या रोज़मर्रा की बाकी एक्टिविटीज़ हैं, वो बगैर किसी खौफ के आगे कंटिन्यू कर कर लें। देखिए, ये बात सही है कि Rajouri Poonch में सपोर्ट स्ट्रक्चर ना होने के बराबर है और लोगों की ही मदद की से हम लोगों ने अभी भी जो मॉड्यूल्स पकड़े और आप लोगों ने देखा कि काफ़ी सारे केसेस जिससे हल हो गए, तो इसमें लोगों का एक मेजर रोल था इन मॉड्यूल्स को पकड़वाने में, इन मॉड्यूल्स को अनर्थन कराने में। तो लोगों की मदद की वजह से हम ये सब कर पाए। लोगों से हमारी एक जनरल अपील यही रहती है कि पीस is prosperity, अमन ही खुशहाली है। और।